आज मैं छेट पर आई भी थी और छेट का मौसम बहुत अच्छा हुआ है तो मेरी खाला की बेटी भी आज आई भी है जो कि उदर खेल रही है और अभी आभी हम दुकान जाकर आए हैं और मौसम देखो बहुत अच्छा है और यहां बरफ कम होने लग चुकी है और बरफ खत होना लग चुकी है तो अभी में नानी के गर भी जाओंगी खाला के साथ एक दो दिन रहने तो तो हम हमें बहुत प्यारी प्यारी स्टीकर्स मिलें दुकान से लाया और हम बहुत खुश्वे इशार को भी अलसा मुझे भी अलसा इमानी को भी अलसा और मुझे अट आट से बिजली भी इस टाइम नहीं आती चुम सदल भी इनसा और कि दो अधर कि दं में बिजली नहीं आती और रात को भी बहुत लेट आती है और पतनाए ननी की गर है ये नहीं तो वो जो उदर आप लोग बादल देख रहें वो जो उदर बादल है वो बिल्कुल प्लेन के तरह लग रहे है और इधर से जब हम खेल रहे थे तब एक बड़ा सा प्लेन गया और बिल्कुल फोजी प्लेन था और पहाड के उपर लैंड के आउसे तो गाइस खाला के लिए कि आओ आओ जाने के लिए तो उदर बादल पर भी हलोकप्टर बना हुआ है पता नहीं आज मेंचे क्या नजर आ रहे हैं पर हलोकप्टर जैसे बना हुआ है तो देखते हैं कि नानी की गड़ बिजली सही से होता है कि नहीं देखेंगे एक ज़दिन बैठकर और सबसे जादा अच्छी बात सबसे जादा अच्छी बात मेरी बिर्थ डें आने वाली है जनरी 17 को और उस दिन तो मैं बहुत जादा खेल करूंगे आप सब खुद ही देख लेंगे तो गाइस हमने इदर च्छत पर गर बनाया हुआ था जो इमान और मेरी खाले मेरी खा आप कर दिया खुद ही देख सकते हैं तो काइस आज के लिए इतना काफी क्यूंकि मुझे नानी की घर जाना है और खाला बहुत जादा बुला रही है इसे जिस से इन्शाला नानी के घर से भी वीडियो बनाऊंगी लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना बाई